Indian National Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी को ईडी द्वारा आज के लिए जारी समन की कार्यवाही के विरोध में चंडीगढ़ कांग्रेस के सेक्टर अठारह ईडी दफ्तर तक रैली थी। वहीं खराब मौसम के चलते प्रदर्शन दोपहर के लगभग बारह बजे शुरू हुआ। आपको बता दें कि कांग्रेसी जैसे ही रैली के लिए सेक्टर पैंतीस कांग्रेस भवन से निकल रहे, उन्हें चंडीगढ़ पुलिस ने सेक्टर चौंतीस बटे पैंतीस के चौक पर ही रोक लिया। यहां कांग्रेसियों की पुलिस के साथ बहस भी हुई, जिसके चलते पुलिस ने उन्हें आगे नहीं जाने दिया। वहीं कुछ कांग्रेसियों को पुलिस ने अपनी हिरासत में भी ले लिया। आपको बता दें कि कांग्रेस ने सेक्टर अठारह स्थित ईडी के ऑफिस के बाहर धरना प्रदर्शन करना था। वहीं कांग्रेस का विरोध मार्च सेक्टर पैंतीस से शुरू होकर ईडी दफ्तर तक जाना था। इससे पहले राहुल गांधी को ईडी ने लगातार कुछ दिन दफ्तर बुलाकर घंटों पूछताछ की थी। उस दौरान भी चंडीगढ़ कांग्रेस ने ईडी के दफ्तर का घेराव करने का कार्यक्रम तय किया था। कड़ी पुलिस सुरक्षा ईडी दफ्तर से काफी दूर बैठकर धरना देना पड़ा, लेकिन यह स्पष्ट है कि ईडी जानबूझकर राहुल गांधी और सोनिया गांधी को परेशान कर रही है। इतना ही नहीं, ईडी की कार्यवाही भाजपा से प्रेरित है और वह कांग्रेस को राष्ट्रीय मुद्दों पर दबाना चाहती है। कांग्रेस के शीर्ष पैच वहीं कांग्रेस के शीर्ष नेताओं पर कार्यवाही करके भाजपा विपक्ष की आवाज को दबाना चाह रही है। Bureau report, I P N.